नमस्कार दोस्तों किसी भी मनुश्य की मनुश्यता उसी समय नष्ट हो जाती है जब उसे दूसरे के दुख पर हसी आने रखती है नमस्कार दोस्तों रादे रादे, स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल के भी रासी फल में, आज हम बात करने जा रहे हैं कुम्बराशी वालों के, कुम्बराशी वालों का 28 सितंबर दिन गुरुवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीजों उसे सावधान रहना होगा, और कुम्बराशी वालों को आने वाले समय में, वो कौन-कौन से खुशकबरिया मिलने वाली है, तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, कुम्बराशी वालों का पारिवरिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनस वेपार कैस चलीगा, उनका प्रेम संबंद कैसा रहेगा, और साथी साथ उनका स्वास्त कैसा रहेगा, तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आज का संपून राशी फल बताएं, अगर दोस्तों, आपकी भी कुम्बराशी है, तो इस वीडियो को पूरा देखे, दोस्तों, आज गु चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ओल पर सिलेक्ट करें अब बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांगी आज का पंचांग है अठाईस सितंबर दोहजार तेईस दिन गुरुवार आज की तीथिय चतुर दशी आज का नचत रहे है बुर्बा भादर पद नचत पच चल रहा है शुकले पच दोस्तों आज सूरिदे उदाय होंगे सुबह छे बच के बारा मिनट पे सूरिदे वस्त होंगे साम छे बच क 35 मिनट तक रहेगा अगर दोस्तों कोई सूरिदे काम करना है तो इसी समय करें आपके लिए सूरिदे और साती साथ आज का असुप समय दोपहर दो बच के 69 मिनट से दोपहर तीन बच के 47 मिनट तक दोस्तों आज आपका लखी नंबर है 3 और लखी कलर है नारंगी और सुनह अब बात करते हैं दोस्तों आज के चानक के नीति ग्यान के बारे में चानक किसी कहते हैं अगर आपका पार्टनर कर रहा है इगनूर तो अपनाएं ये टीप्स जी हाँ दोस्तों हमसे जो अधिकतर लोगों को स्यादातर समय फोन में वीडियो को स्क्रॉल करते हुए बिता पार्टनर की इसी आदत को बदलना है बेट टाइम में आप दोनों फोन को साइड रखे और एक दूसरे को टाइम दे उन्हाँ पुरानी चीजों को याद करना एक दूसरे में इंट्रेस को फिर से जगा सकता है दोस्तों मूट को फ्रेश करना हो या मिंटल स्टिस कम करना हो तो इसके लिए ट्रिप पर जाना बेस्ट है उसके साथ लंबी ट्रिप नहीं तो कम से कम डे ट्रिप का प्लैन करें आप दोनों एक दूसरे के साथ समय बिता पाई तो दोस्तों आज का चानक निति ज्जान आपको पसंद आया हो तो एक लाइक शरूर कर देना अब बात करते हैं दोस्तो आज के कुम्ब राशी फल के बारे में कैसा रहेगा आपका आज का दिन आई ये जानते हैं तो दोस्तो अपने विचार व्यक्ते करने में हिचके चाहे नहीं और आपने विच्वास की इस कमी को स्वयम पर कदा पिहा भी ना होने दे क्योंकि या सिर्फ आपकी समस्या को और जटिल बनाएगा साथ यापकी तरक्की में भी रोड आटकाएगा अपना आपने विच्वास फिर से हासिल करने के लिए अपनी बात खुल कर कहें और परिशानियों का सामना होटों पर मुस्कुराहट की साथ करें पैसों की कमी आज घर में कलहा की वज़ा बनेगी ऐसी स्थिति में अपने घर के लोगों से सोच समझ कर बात करें और उनसे सलहा लें अज आपको अपने होसियारी और प्रभाव का प्रियोग समवेधन सील घरेलू मुद्दो को हल करने के लिए करना चाहिए यात्रा के चलते रुमानी संबंध को बलाबा मिलेगा नए विचार फायदे मन साबित होंगे और ऐसे बदलाव लाएं दोस्तों साथी के रुमानी पहलू को भरपूर तरीके से आपके समक्चे प्रस्तूत करेगा ये आप पर निर्भर करता है कि आप उसे किस रूप में लेते हैं दोस्तों पती-पत्नी और लीव-इन पार्टनर आपके लिए आज प्रथम रहेंगे और आज इनकी तरफ से आपको कोई सर्प्राइज मिल सकता है ऐसे ही प्रयास करने से कुछ ही दिनों में आपका संबंध है नई उचाईयों को छुएगा कानूनी समझोते भी अभी आपकी सिर्दत का कारण बन सकता है इसलिए किसी पचड़े में परने से दूर रहें अगले कुछ दिन आपके सबसे खुशी शेभरे दिनों में से एक है आप अत्यधिक उर्जवान और उस्चाही मैसूस करेंगे आप स्वयम को अपने परिवार के करीब पाएंगे प्रेम का इजहार करने में पीछे ना रही रोमैंस भी अभी आनन दायक रहेगा जब आप अपने साथी को बता पाएं कि आप वास्तों में इसे पसंद करते हैं साथी आपको बताएं आप अपने अपने ही भीतर सक्ति का नया अद्वीत तेस्त्रोत ढून लेंगे और आपको यह अनुभाव होने लगेगा कि आप अपने जीवन में जिन समस्याव से अब जूज रहें उनसे निपटने के लिए आपको किसी भी ब्रहा सहायता की आवशक्त ने आप आसानी से स्वय हमी सब कर सकते है इस बात का अनुभाव आज आपको हो जाएगा अब बात करें दोस्तों आपके लव लाइब की आपका प्रीम जीवन कैसा रहेगा आए जानते है तो दोस्तों आपके किसी आक्रशक अजनभी से अजीब और छोटी सी मुलाकात हो सकती है आप आसानी से अपनी मीठी बातों और आक्रशन से उन्हें अपनी तरफ खीच पाएंगे और उनके साथ इन्वाल्व भी हो जाएंगे लेकिन ऐसे संबंधों को किसी रिष्टे में तब्दिल होने की उमीद मत कीजिएगा कोई कहरा अर्थ तलाश करने की आविश्रकता नहीं फलट का मौसम है और आप अभी इसी का मज़ा ले रहें दोस्तों ध्यान रहे आप के लिए आज भी अपने प्रियतम के करीब आपाना वही मुश्किल परिस्थी ती जैसा रहा है जैसा पहले वास्तों में आप उनके काफी करीब है लेकिन अपनी आप परिपकवता के चलते आप भावनाओं के बादल में उलज गए आप या चाहते हैं कि दोनों सारे रिक और भावनाओं दोनों ही स्थरों पर और करीब आने से पहले एक दूसरे को अच्छे से समझ और चान ले इस भावनाओं गुपतगू के बाद आपके रिष्टे में काफी मजबूत ही आएगी अब बात करें दोस्तों आपके आज के वैपार और केरियर की तो दोस्तों आप धोका धड़ी के शिकार हो शकते आज का दिन किसी भी बड़े निवेज या खरीद के लिए उपरिक्त नहीं है अधन के मामले में किसी भी अंजान व्यक्ति पर भरोसन आगर अन्यता आप काफी वीत्य नुक्सान उठाना पर सकते है फिर भी सही समय पर परियाप्त विवेक के साथ आसानी से आप अपने धन की रच्छक कर सकते है आज यात्रक लिए ना कोई योजना बनाए और ना ही किसी को कोई भुकतान करे तो दोस्तो ये था आज का कुम्ब राशी का राशी फ़ल रोज की कुम्ब राशी देखने के लिए आप मारे चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन आल पर सिलेक्ट करें आपका दिन सुब हो नमस्ते दोस्तो राधे किष्णा